आज मैं करेले की सूखी सबजी बनाने जारी हूँ करेला हमारे हिल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है इडायविटिक पेसेंट के लिए तो बहुत ही अच्छा है जिससे अपना वेट लॉस करना है उसे करेला जोर से खाना चाहिए इस तरीके से अगर आप बनाते है तो बच्चे भी इसे खाना पसंद करते हैं क्योंकि इस तरीके से बनाने पर ये कम कर भी लगती है इसके लिए कराही ले कराही में 2 टीव लिस्पून के करीब आईल ले यहाँ पर मैंने सरसो का आईल लिया है आईल को अच्छी तरह से गर्म करना है जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए और उसमें से धुवानी करने लगे तब इसमें 200 गराम के करेब प्याज को बारिक टुक्रों में काटकर एड़ करें साथ में 2 हरी मिर्च पी एड़ करें गैस का फ्लेम हाई पर रखकर इसे 2 मिनट तक भून लेना है दो मिनट हाई फ्लेम पर रखकर भून लेने के बाद सेम क्वान्टिटी में 200 गराम करेला को अच्छी तरह से धो कर बारिक टुक्रों में काटकर एड़ करें गैस का फ्लेम हाई पर रखकर इसे 2 मिनट के लिए भून लेंगे दो मिनट हाई फ्लेम पर भून लेने के बाद गैस का फ्लेम लो पर रखते रखकर लगा कर इसे 5 मिनट लो फ्लेम पर पकने देना है और बीच बीच में चम्मत चलाते रहना है पांच मिनट के बाद इसका धकन हटा कर इसे स्वाद के अनुजार नमक एड़ करें नमक डाल कर इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसका धकन लगा कर इसे फिर से 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखकर पकने देना है और बीच मिनट करेला को लो फ्लेम पर पका लेने के बाद इसका धकन हटा दे और एक पा करेला को चिक कर ले करेला अच्छी तरह से पक चुका है इसमें अब मसाला एड़ करेंगे आधा छोटा चमच हल्दी पाउडर आधा छोटा चमच धनिया पाउडर आधा छोटा चमच लाल मिर्ज पाउडर एड़ करें अभी सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है सब को अच्छी तरह से मिक्स कर देने के बाद इसका धकन लगा दे और इसे लो फ्लेम पर कम से कम तीन से चार मिनट और पकने दे और बीच मिच में चममस चलाते रहना है इससे मसाला करेले में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा इस तरीके से करेला बनाने में थोड़ा टाइम लगता है लिकिन ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है आप इसे एक बाद जोड़ो से ट्राइ करें ये आपको बहुत ही पसंद आईगी चार से पांच मिनट के बाद इसका धकन हटा दे और एक बर करेले को चिक कर ले करेला अच्छे तर से पक चुका है और इसमें से तेल भी छुटने लगा है अभी गैस का फ्लेम ओफ कर दे और इसे प्लेट में निकाल ले इसे दाल चावल या फिर रोटी के साथ सर्व करें अगर आपको मेरी रेसिपेस पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले